नमस्कार दोस्तों, तो हम Bpsc में प्रीवियस ईयर्स में आए हुए प्रश्नों का अवलोकन कर रहे थे और 23 प्रश्न तक हमने देख लिया है, जिसमें हमने देखा था 23 नंबर प्रश्न में कि टेलीस्कोप की खोज गैलीलियो ने की थी। और अब 24 से इस वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहला प्रश्न है, इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया? तो हवाई जहाज का आविष्कार राइट ब्रदर्स ने किया। विकल्प ए इसका सही आंसर है। ये दो भाई थे राइट ब्रदर्स, एक ओलिवर विल्वर और पता नहीं एक और क्या नाम था, तो दोनों मिल करके हवाई जहाज के आविष्कार किए थे, ठीक है। हालांकि कुछ वर्ष पहले एक मूवी आई थी पिक्चर बॉलीवुड में, हवाई ज़्यादा करके, उसमें आयुष्मान खुराना और मिथुन चक्रवर्ती एक्टर थे। उसमें ये दिखाया गया है कि नाइन एटीन नाइन्टी थ्री में ही भारतीयों ने हवाई जहाज़ का आविष्कार कर लिया था, लेकिन गुलामी के कारण वो चीज़ें ऊपर नहीं आ पाई। तो हालांकि इसका कोई मतलब नहीं है, मैंने सिर्फ चर्चा कर दिया, माना यही जाता है राइट ब्रदर्स ने की थी। नेक्स्ट देखते हैं, एक माइक्रोन बराबर है तो एक बटे एक हज़ार मिलीमीटर के बराबर है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है, 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में है, तो वैसे तो इसका आंसर ए नंबर हो गया 104 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है, लेकिन बात यहाँ से नहीं बनेगी, हमें ये पता होना चाहिए कि डिग्री को फ़ारेनहाइट में कैसे बदलेंगे। तो वैसे तो आपको पता ही होगा, लेकिन मैं अपने तरीके से बताता हूँ। देखिए, जितना भी डिग्री है ना, उसको 1.8 से मल्टीप्लाई कर, जैसे 40 यहाँ लिखा हुआ है, इसको 1.8 से मल्टीप्लाई कर, एक 1.8 से हाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, अगर पॉइंट वाला मल्टीप्लिकेशन आपका सही है तब, और 32 को ऐड कर दीजिए, जितना आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। और अगर पॉइंट वाला में दिक्कत होता है तो कोई बात नहीं, डिग्री सेल्सियस लिखिए और नाइन बाई फाइव लिख दीजिए। मैं फिर से मिटा के लिखता हूँ, forty into nine by five. दरअसल नाइन बाई फाइव को आप डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट एट ही आएगा, और इसमें से 32 को ऐड कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। देखिए फाइव एट जा यानी पाँच अठे चालीस, यहाँ पर आठ आ गया, एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है, तो सेवेंटी टू और थर्टी टू करेंगे तो एक सौ चार आ जाएगा कुल मिलाकर के। तो यही 104 है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे फॉर्मूला भी इस तरह से लिखा हुआ है, आपको पीडीएफ यही वाला मिल जाएगा, जब लास्ट वीडियो आएगा तो आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप टेलीग्राम से ले सकते हैं। नेक्स्ट है, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है, तो क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने में होता है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। और ये क्वेश्चन बस व्याख्या में भी वही बात लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट लिखा हुआ है, लोलक की कालावधि यानी कि टाइम पीरियड किस पर निर्भर करती है? तो लोलक की लंबाई पर निर्भर करती है, इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है, व्याख्या में वही लिखा हुआ है, बल गुणनफल है, तो बल दरअसल द्रव्यमान और त्वरण इन दोनों का गुणनफल होता है, कौन? बल। ऐसे एक पॉइंट और है कि संवेग एवं वेग का अनुमान किस चीज़ से लगाया जाता है? तो द्रव्यमान से लगाया जाता है, ध्यान रखना है। मतलब एक तरीके से एक बात ये भी समझ सकते हैं ना कि संवेग और जो वेग का अनुपात होगा, जो रेशियो होगा किस चीज़ का, संवेग और वेग का, तो ये दोनों जो रेशियो होता है वो द्रव्यमान के बराबर होता है। कुल मिलाकर के बात इतना याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, मैं फिर से बोल देता हूँ इसको, बल का गुणनफल द्रव्यमान और त्वरण का होता है, ठीक है। द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल क्या होता है, बल होता है। संवेग और वेग का जो अनुपात रहेगा वही दरअसल द्रव्यमान होता है। इतना ही बात मुझे कहनी थी। नेक्स्ट नेक्स्ट लिखा हुआ है, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? तो त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र है A equal to V minus U by T. ये विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, एक क्वेश्चन कभी कभी पूछ देता है त्वरण क्या है, सदिश है कि अदिश है? तो ये सदिश राशि है त्वरण। आपको याद आ ही रहा होगा कि सामान्य रूप से व और त, सॉरी व और व, ये दो अगर कहीं पर शुरू शुरू में मिल रहा हो किसी शब्द के, तो समझ लीजिए कि वो सदिश राशि है। ये हमेशा लागू नहीं होता। जैसे बाहर देखिए अदिश सदिश राशि है, लेकिन फिर भी यहाँ पर वह तो है नहीं, तो सामान्य रूप से पहचानने के लिए तो वह है यहाँ पे, इसलिए सदिश राशि हो गया। मैं बार बार ये सब बात दोहराता रहूँगा, आप सिर्फ देखते रहिए। नेक्स्ट लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो जो सदिश राशि नहीं, अभी हमने देखा था कि सदिश राशि कौन नहीं होगा, पहले सदिश राशि कौन होगा, तभी हमने देखा था जिसके शुरू में व हो या ब हो, यानी बौद्ध विहार हो या बिहार हो, तो ये दोनों जो रहेंगे वो सदिश राशि रहेंगे। देखिए यहाँ पर भी व लगा हुआ है, यहाँ पर भी वह है, यहाँ पर भी वह है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सदिश राशि हो गया, जबकि आयतन है ये यहाँ पर अदिश राशि हो गया। सदिश राशि नहीं है मतलब अदिश राशि है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। लेकिन लेकिन याद रखना है क्या है, देखिए बाहर अगर आप लिखते हैं तो बाहर में क्या वह है या वह है, नहीं है, लेकिन फिर भी ये सदिश राशि है। एक पॉइंट ये बात हो गया। अच्छा, पांच आपको और याद रखने हैं जो अपवाद हैं दरअसल इसके। कैसे, द्रव्यमान में देखिए वह आपको दिख जाएगा, विद्युत धारा में भी वह दिख जाएगा, ठीक है, विशिष्ट उष्मा, विशिष्ट उष्मा में भी वह आपको दिख जा रहा है। फिर उसके बाद घनत्व हो गया, दाब हो गया, और एक चीज़ और कुछ है आवेश। तो आवेश, घनत्व और दाब, ये सब सारी चीज़ें भी हैं, लेकिन ये सब सारा वह होने के बावजूद भी ये सब सारा क्या है, अदिश राशि है, ध्यान रखना है। मैं फिर से बोल देता हूँ, समान रूप से व और व और भार ये आपको सदिश राशि के क्लासिफाई क्लासिफिकेशन के लिए मतलब सक्षम बना देगा, लेकिन कुछ अपवाद याद रखना होगा तब। द्रव्यमान, विद्युत धारा, विशिष्ट उष्मा तीन हो गया, आवेग, घनत्व और दाब ये तीन तीन छः हो गया। ये छः वह होने के बाद भी ये क्या है, अदिश राशि है। तो बार बार आप सुनते रहिए, आपको याद हो जाएगा ये सारा। वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं फिर से पढ़ देता हूँ। सदिश राशियाँ वे राशियाँ होती है जो परिणाम के साथ साथ, सॉरी परिणाम बोल रहा हूँ, परिमाण के साथ साथ दिशा भी बताती है। परिमाण मतलब मात्रा और दिशा दोनों बताता है। विस्थापन, वेग, बल सदिश राशियां हैं। देखिए इसमें सब में वह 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 है तो सदिश राशियां हो गया। अदिश राशि वह राशि है जो केवल परिमाण बताती है, दिशा नहीं बताती है, इसलिए आयतन एक अदिश राशि है। तो इसमें वही बताया, बस मैं अपवाद वाला आपको याद कराना चाह रहा था कि अपवाद वाला छह याद रखिए, द्रव्यमान, विशिष्ट उष्मा, विद्युत धारा, आवेश, घनत्व और दाब, ये छह वह होने के बावजूद ये अदिश राशि है। नेक्स्ट देखते हैं, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो द्रव्यमान प्राप्त की जाती है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अभी तो ये पूछा था कि अभी मतलब जो अभी देख रहे थे उसी में क्वेश्चन था कि संवेग और वेग का जो अनुपात होता है वो द्रव्यमान होता है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर है।
एक ऊपर में क्वेश्चन पूछा था कि बल किसका गुणनफल होता है, तो त्वरण और द्रव्यमान दोनों का गुणनफल क्या होता है, बल होता है। नेक्स्ट देखते हैं, एक किलोमीटर दूरी का तात्पर्य क्या है, तो एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है, एक हज़ार मीटर होता है। कहाँ है, विकल्प सी में है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। तो ये आसान सा क्वेश्चन है, सब कोई बनाएगा, इसमें कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं। ये देख लेते हैं थोड़ा सा, एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर होती है, आपको पता ही होगा। एक मीटर बराबर एक हेक्टोमीटर होता है और एक हज़ार सेंटीमीटर बराबर एक डेकामीटर होता है और एक सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है, ये भी आपको पता होगा। दो ये याद रखना है, एक हंड्रेड मतलब वन हंड्रेड मीटर बराबर एक हेक्टोमीटर और एक हज़ार सेंटीमीटर बराबर एक डेकामीटर होता है। नेक्स्ट है, एक पिकोग्राम बराबर होता है, तो एक पिकोग्राम दरअसल दस पर पावर माइनस ट्वेल्व ग्राम के बराबर होता है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। फिर से बोलूँ क्या, एक पिकोग्राम बराबर दस पे पावर माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है, ठीक है। और माइको पूछ देता तब क्या बोलते हैं, तो दस पे पावर छः माइनस में रहेगा तो ये इतना ग्राम, मतलब दस पर पावर माइनस छः ग्राम ये माइको के बराबर होता है, लेकिन दस पर पावर बारह का ग्राम ये पिकोग्राम के बराबर होता है। और ये नैनो वाला तो आपको याद ही होगा, नौ, नौ से नैनो, नौ से नौ, यहाँ पर तो दस पे पावर नौ मतलब माइनस नाइन है, ये ग्राम है, ten raise to the power minus nine gram equal to nano. और पंद्रह वाला क्या हो जाएगा, ये फेमटो हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, फिफ्टीन ऐसे याद रखिए, फेमटो मतलब फिफ्टीन होता है और यहाँ पंद्रह है नहीं फिफ्टीन है, तो ten raise to the power fifteen gram equal to femto. Next, next है, आप एक लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल, तो लग रहा बल क्या है, लग रहा बल लिफ्ट के नाइन दशमलव आठ मीटर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा, मतलब कुल मिलाकर के घट जाता है, ये पॉइंट रखना है, उसी पर ये बन जाता है। तो विकल्प बीस का सही आंसर है। फिर से व्याख्या पढ़ देता हूँ और क्लैरिटी आएगी। लिफ्ट के 9.8 मीटर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय लिफ्ट के फर्श पर व्यक्ति का दबाव नहीं पड़ता है, अतः उस समय फर्श पर उसके द्वारा लग रहा बल शून्य होगा, बस इतना ही बात है। नेक्स्ट है, वायु में ध्वनि तरंग होती है, तो ध्वनि तरंग कैसी होती है वायु में? वायु में अनुदैर्ध्य तरंग होती है, ठीक है। देखिए एक चीज़ ध्यान रखना है बच्चा, पहले इस पे बात कर लेते हैं। वायु में ध्वनि तरंग होती है, क्या होती है? अनुदैर्ध्य होती है। अनुदैर्ध्य तरंग किसको कहते हैं? जब माध्यम की नीड होती है, मतलब किसी वैसे तरंग को हम कहते हैं ध्वनि तरंग, मतलब अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं, जहाँ पर माध्यम होना चाहिए कोई ना कोई उसको पास होने के लिए। लेकिन एक होता है अनुप्रस्थ तरंग, जिसमें मीडियम की आवश्यकता नहीं होती है, जैसे कि प्रकाश, प्रकाश में किसी प्रकार कोई मीडियम नहीं होता है, कोई माध्यम नहीं होता है, लेकिन फिर भी तो प्र यहाँ पर है इसलिए प्रकाश, तो प्रकाश वाला ध्यान रखिए, ऐसे एलिमिनेट हो जाएगा, प्र और प्रकाश, तो अनुप्रस्थ तरंग हो गया। लेकिन अनुदैर्ध्य ये वायु वाला अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है।
वायु में ध्वनि, तो ध से ध्वनि और ध से अनुदैर्ध्य, ऐसे भी याद रखा जा सकता है इसको। ध्वनि तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, ध यहाँ पर है, आधा ध आधा ध दोनों में। नेक्स्ट, तो कुछ ना कुछ ऐसे तिकड़म लगाना पड़ेगा याद करने के लिए, वरना वहाँ पर जाना हुआ भूल जाता है आदमी, पता नहीं क्यों। ध्वनि तरंगे यांत्रिक तरंगे कहलाती है क्योंकि उनके संचरण के लिए द्रव्यात्मक माध्यम जैसे ठोस, गैस या फिर वायु की आवश्यकता होती है। वायु या गैस में ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य होती है क्योंकि इस माध्यम के घटक तरंग की गति की दिशा के अनुदिश दोलन करते हैं। तो ये इतना लंबा चौड़ा कहानी नहीं याद रखना है, बस मेन पहचानने वाला तरीका याद रखना है। रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा पृथक किया जा सकता है? तो ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन के द्वारा पृथक किया जाता है रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया, सब्लिमेशन। सब्लिमेशन आपको ये तो पता ही होगा कि सब्लिमेशन से डायरेक्ट ठोस से गैस में परिवर्तित हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इसमें वही बात लिखा हुआ मैं एक बार पढ़ देता हूँ फिर से। नेफ्थलीन ऊर्ध्वाधर नहीं, ऊर्ध्वपातन का गुण प्रदर्शित करता है, अतः रेत और नेफ्थलीन के मिश्रण को ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन द्वारा अलग किया जाता है। सेम बात है। ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें कोई पदार्थ ठोस अवस्था से वाष्प अवस्था में बिना तरल अवस्था ग्रहण किए विपरीत हो जाता, मतलब परिवर्तित हो जाता है। कुल मिलाकर के इतना कहानी नहीं याद रखना है, ठोस से गैस बदल जाता है, उसी सब्लिमेशन हिंदी में ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। विद्युत शक्ति की इकाई है, तो विद्युत शक्ति की इकाई वाट होती है, तो आपको भी पता होगा विद्युत शक्ति की इकाई वाट होती है, क्योंकि जब हम किसी का मतलब कितना विद्युत खर्च हुआ पेमेंट करना होता है तो वाट ही तो देखते हैं ना कितने वाट का है ये, तो उसी हिसाब से कैलकुलेट होता है। क्वेश्चन ऐसे पूछता भी कि ये बल्ब इतने वाट का है तो कितने यूनिट का होगा, तो खैर वो आगे देखेंगे। खैर विद्युत शक्ति की इकाई क्या होता है, वाट होता है, ये बात हो गया। अच्छा, कई इकाई से संबंधित हमने अभी तक पढ़ चुके, पढ़ लिया है हमने। जैसे एक हमने पढ़ा था सबसे पहले वीडियो में, न्यूरॉन किसका इकाई है, तंत्रिका तंत्र का। नेफ्रॉन किसका इकाई है, किडनी का। आवृत्ति किसका इकाई है, हर्ट्ज का, है ना। एंगस्ट्रॉम किसका इकाई है, तरंग दैर्घ्य का। तो ये सब सारा हमने पढ़ लिया था। अच्छा, ये हर्ट्ज से कुछ याद आ रहा है, हर्ट्ज आवृत्ति जो है ना, आवृत्ति हर्ट्ज का इकाई है, ठीक है। एक बात क्या याद आ रहा है, आपने ये सुना होगा कि 1921 में प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन और बनता है कि प्रकाश वैद्युत वैद्युत प्रभाव के खोजकर्ता कौन थे, तो खोजकर्ता हेनरी हर्ट्ज थे। इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है, हेनरी हर्ट्ज थे, हालांकि नोबेल पुरस्कार इस पे काम करने के कारण मिला था आइंस्टीन को, तो ये बात ध्यान रखना है, ये तो अभी आगे आएगा तो कई बार मैं बोलूँगा। अच्छा, एक पॉइंट और है, ये दाब आया था ना, दाब आया था, तो दाब का क्या होता है इकाई, तो दाब का इकाई होता है न्यूटन पर न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है या फिर पास्कल भी होता है, तो ये पॉइंट भी याद रखना है इसके साथ साथ। ये सब सारा वही बात है। नेक्स्ट, टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, तो मैकेनिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। वही बात यहाँ लिखा हुआ है, टरबाइन एवं डायनेमो में बिजली प्राप्त करने के लिए यांत्रिक ऊर्जा यानी मैकेनिकल को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। तो आजकल इंग्लिश शब्द भी दे देता है, ऐसा नहीं कि हिंदी में रहेगा तो हिंदी देख लेंगे, नहीं, हिंदी में भी देवनागरी लिपि में लिख देगा। तो यांत्रिक ऊर्जा यानी मैकेनिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देते हैं।
नेक्स्ट है, अब देखिए आगे क्वेश्चन, सौ वाट का बिजली का बल्ब यदि दस घंटे जले तो बिजली का खर्च होगी, तो बिजली का खर्च कितना होगा कैसे हम निकालेंगे? चुपचाप जो जो दिया हो मल्टीप्लाई कर दीजिए। एक सौ वाट है कोई बात नहीं, एक सौ गुने दस घंटे दस कर देंगे, अब बटे में एक हज़ार कर देंगे, ठीक है। तो कितना हो गया, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, अब कितना हो गया, अरे अच्छा एक हज़ार है ना, तो एक और जीरो रहेगा, तो जीरो जीरो कैंसिल नहीं, एक बचा यानी एक यूनिट, तो एक यूनिट के विकल्प बी में इसका आंसर है। कभी पता इसी को बढ़ा के क्या पूछेगा, दस वाट की बिजली का बल्ब दस घंटे जले और दस बल्ब जलता है, तो कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पर एक सौ रहता और दस यहाँ पे लिख करके फिर से एक बार दस मल्टीप्लाई कर देते हैं और एक हज़ार से इसको डिवाइड कर देते हैं, तो तीन जीरो एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, तो दस यूनिट हो जाता है, बस इतना ही बात है। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ये वाला बात, तो ये आपको तो पीडीएफ में मिल जाएगा। नेक्स्ट है, अच्छा नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं, ठीक है। वीडियो बड़ा हो जाएगा फिर मज़ा नहीं आएगा देखने में, छोटा छोटा लास्ट में एक फिर मास्टर वीडियो अपलोड कर दूंगा तो आपको रिवीजन करने में आसानी होगी। वीडियो देखने के लिए thank you, और सब्सक्राइब चैनल नहीं है तो प्लीज़ कर लीजिए, मार्च तक अगर एक हज़ार नहीं होगा तो चैनल बंद हो जाएगा। Thank you.